प्रिये शुरताओं, मैं डॉक्टर शालीनी मूल चंदानीज, सह आचार्य एवं विभागा द्यक्ष, हिंदी विभाग राजके डुंगर महाविध्याले पीका नेव आज हम बिए डुश्य वर्ष के प्रतम प्रष्ण पत्र रिति कालिन कावे के अंतरगत, रिति मुक्त कवे के बारे में चर्चा करेंगे, उम्मीद है आप इसे पसंद करेंगे रिती काल के वे कवी जिन्नोंने रिती के बंधन को स्विकार नहीं किया और रिदय की स्वतंत्र वृतियों को कावे निबद किया उसे रिती मुक्त कवी कहा गया रिती मुक्त कवीयों द्वारा लिखे जाने वाले कावियों को रिती मुक्त कावे कहा जाता है रितिकाल में कुछ ऐसे कवी भी हुए जिन्होंने लक्षन ग्रंत लिखने की परंपरा का पालन नहीं किया उनकी रचनाओं में किसी भी रीती पधती का अनुसरन भी दिखाई नहीं देता चुनकि ये कवी लक्षन ग्रंतों से मुक्त होका रचना करते रहे इसलिए इन्हें रिती मुक्त कवी कहा गया इन कवियों में घनानंद, बोधा, आलम, ठाकुर और द्विज देव आदी प्रमुक हैं रिती कवी एवं रिती मुक्त कवी के बाहिय स्वरूप में कोई विशेश अंतर नहीं है इन दोनों में मूल अंतर उस दृष्टिका है, जिसे लेकर कोई कवी कावे रचना में प्रवर्थ होता है रिती मुक्त कवी अपनी अनुभूतियों की अभिव्यक्ति के लिए कावे रचना करते हैं आश्रे दाता के प्रशनशा के लिए नहीं रिती कावे लेककूं का कविता के प्रती द्रिष्टिकूं दायित्व का नहीं आनंद का था जबकि रिती मुक्त कवियों ने कविता को साध्य माना है ठाकूर रिती कवियों की घूड़ी गत परिपाटियों की आलोचना करते हुए कहते हैं डेल सो बनाय आय मेलत सभा के बीच लोगन कवित की वो खेल करी जानों है जबकि घनानन कविता के प्रती दायतु बोध रखने वाले सजग रचनाकार है वे कहते हैं लोग हैं लागे कवित बनावत, मोही तो मोरे कवित बनावत रीती भुख्त कव्यों का प्रेम वास्ठा जन्न वै संभोग परक नहीं है इनके प्रेम में शुद्ध शारीरि काकर्षन के स्थान पर विर्य की गरीमा है इनका प्रेम एक निष्ट और सिधा सरल है सुजान के प्रेम में रख घनानन्द कहते हैं अति सुदो सनेह को मारग है जहां नेक सयानप बांक नहीं रितिमुक्त कावे पर फार्सी का प्रभाव भी इसपष्ट है घनानन्द और आलम फार्सी के विद्वान थे इनके विरह पर फार्सी शाली का प्रभाव भी पड़ा दिल के टुकडे, छाती के घाव जैसे विरक्ति पूर्ण उपमानों का प्रियोग हुआ जो संबेदना कम बेचेनी अधिक उत्पन करता है वस्तुते रितिमुक्त कावे शास्त्रों से मुक्ति का कावे है इन कवियों ने कावे शास्त्र के नियमों पर ध्यान नहीं दिया ये कवी रिदय के अनुबूति के आधार पर रचना करते हैं इनका कावे आलंकारिक्ता का खंडन करता है तथा मारमिक्ता पर ध्यान देता है इनके यहां अलंकारों का प्रियोग कम हुआ है गर्णानन ने अलंकाद प्रयुक्त तो किये किन्तु गहन भावों के अभिव्यक्ति के लिए ना कि चमतकार प्रदर्शन के लिए उनका विरोधवास अलंकार का उधारन उलेकनी है उजरन बसी है हमारी अक्यान देखो प्रितिमुक्त काव्यधारा के प्रमुक्त कवी और उनकी कृतिया इस प्रकार है कनानन ने सुजान सागर, सुजान हित, इश्क लता, विरह लीला, वियोग बेली, कृपा कांड निबंद, रस केली वल्ली, यमुना यश, लोक सार, प्रिति पावस पदावली, प्रकिर्नक छंद आदी ग्रंतों की रचनाएं की आलम ने आलम केली, माध्वा नल, काम कंडला, सुदामा चरित और स्याम सनेही की रचना की ठाकुर की रचनाएं ठाकुर ठसक और ठाकुर शतक मुक्य हैं बोधा ने विरह वारिश और इश्क नामा लिखा भन्यवाद मित्रों, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य कीजिए